हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि CISF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL 2019 के फिजिकल दोबारा चले हुए हैं और आज उन फिजिकल्स का पहला दिन था। तो बहुत सारे बच्चों के कमेंट मेरे पास आ रहे थे, व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे थे कि सर जी आपकी वीडियो नहीं आई है, कैसा रहा है, फिजिकल में क्या रहा, कितनी अटेंडेंस रही, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई स्पेशल डॉक्यूमेंट्स तो नहीं लिख के जाना है, कोई विशेष बात जो आप बताना चाहते हैं वीडियो के माध्यम से हमें बताइए। तो आपके लिए हम ये वीडियो लेके आ चुके हैं। आज का ओवरऑल जो फिजिकल हुआ उसमें क्या-क्या हुआ और क्या-क्या सावधानी आपको बरतनी चाहिए और क्या-क्या आपको चीज़ें आसानी से आप वहाँ पे कर सकते हैं। तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। तो सबसे पहले तो मैं दोस्तों उन बच्चों को बधाई देना चाहूँगा जो दोबारा जो फिजिकल हो रहा है उनमें पास होके आ रहे हैं। सभी को HOME TUITION channel की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। और एक और बात, अभी फिजिकल आपने पास कर लिया है, टाइपिंग क्वालिफाइंग नेचर की है दोस्तों, लेकिन जो मेन इवेंट है वो आपका रिटन एग्जाम है। फाइनल लिस्ट भी मेरिट एग्जाम जो मेरिट बनेगी फाइनल, वो भी रिटन एग्जाम के आधार पर बनेगी। अगर आप हमारे साथ जुड़कर ऑफलाइन तैयारी करना चाहते हैं और 85 का स्कोर टारगेट जो हमने रखा है उसको अचीव करना चाहते हैं बढ़िया तैयारी के साथ, तो आप हमारी ऑफलाइन एकेडमी आ सकते हैं। बिल्कुल जेन्युइन फीस में, बिल्कुल कम फीस में आपको बढ़िया तैयारी हम करवा के देंगे, ताकि आने वाले एग्जाम में अच्छी परफॉर्मेंस आप करके कहीं बाद में ऐसा ना हो कि पछताने के अलावा कुछ भी ना मिले। तो अगर आप में से कोई भी बच्चा हमारे साथ जुड़ना चाहता है तो दिए गए नंबर नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अठानवे पे व्हाट्सएप कीजिए, हम कॉल करेंगे, आपको रिप्लाई देंगे, फीस लोकेशन आपको बता दी जाएगी। तो बिना देर किए जो बच्चे फिजिकल क्वालिफाई हो चुके हैं, अब इस मौके को छोड़ना नहीं है, क्योंकि अगर अब चुके तो फिर दोबारा मौका नहीं आएगा। इसलिए तैयारी को बेहतरीन तरीके से करने के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अब बात करते हैं फिजिकल के बारे में। तो ओवरऑल हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एंट्री के रूप में। तो एंट्री लगभग आपकी 6 से 7 बजे के आसपास, यानी 6 बजे आपको रिपोर्टिंग टाइम दिया हुआ है, कुछ बच्चों को 7 बजे दे रखा है, ठीक है। बढ़िया तरीके से एक नॉर्मल यानी कोऑपरेटिव बिहेव के तहत आपको एंट्री वहां पे मिल रही है, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आपके पास फोटो होनी चाहिए, आपका एडमिट कार्ड और एक फोटो आईडी आपका होना चाहिए, ठीक है। अब अंदर जब जा रहे हैं तो प्रोसेसिंग स्टार्ट होने में लगभग लगभग 1 से 1.5 घंटे का टाइम वहां पे लग रहा है दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि स्ट्रेंथ कितनी थी। तो दोस्तों आपको पता है कि हर सेंटर पे 500 बच्चे बुलाए गए हैं, ठीक है, प्रतिदिन 500 बच्चे बुलाए गए हैं। मैंने दोस्तों कम से कम 4 से 5 बच्चों के पास बात की है, तो एक सेंटर पे तो केवल 100 बच्चे पहुंचे हैं, एक पर 109 पहुंचे हैं, एक पर 118 पहुंचे हैं, ठीक है, एक 103 के आसपास बताएगा। नहीं, ओवरऑल अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो लगभग लगभग 100 के आसपास बच्चे ही पहुंच पा रहे हैं।
और इस हिसाब से अगर आप देखोगे तो टोटल जो अटेंडेंस है वो मात्र आपकी 20% से 22% रह जाती है दोस्तों, ठीक है। क्योंकि एक तो बारिश का मौसम है, दूसरा जिन बच्चों का सेंटर थोड़ा दूर है, बीच में बारिश, ट्रेनें लेट हो रही हैं, पहुंच नहीं पा रहे, बहुत सारे कारण हो जाते हैं। और कुछ बच्चे, आपको पता है कि 2019 के बाद 3 साल के बाद ये भर्ती कंडक्ट में आई है, तो बहुत सारे बच्चे कोई दिल्ली पुलिस में सेलेक्ट हो गया है, कोई एसएससी जीडी में लग गया है, कोई स्टेट में कहीं लग गया होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे काम करती हैं, ठीक है। तो आप 20 से 25% यहाँ पे मान के चलिए अटेंडेंस। तो फाइनल में अगर मैं कहना चाहूँ कि टोटल जो बच्चे हैं 1,80,000 हैं दोस्तों। तो यहाँ पे अगर इस हिसाब से हम अंदाजा देखें तो लगभग लगभग दोस्तों 36,000 से लेकर लगभग लगभग मैं मतलब हो सकता है कि आने वाले दिनों में अटेंडेंस बढ़ जाए, तो आपकी जो टोटल क्वालिफिकेशन यहाँ पे रहेगी लगभग लगभग दोस्तों 45,000 से ज्यादा नहीं जाएगी मेरे अकॉर्डिंग। जिस हिसाब से पहले दिन का जो रेफरेंस मिला है उसके आधार पे मैं बता रहा हूं कि 45,000 से ज्यादा बच्चे यहां पे नहीं पहुंचेंगे 1,80,000 में। 45,000 भी मैंने ज्यादा बता दिया, 36 से 40 के बीच में रह जाएंगे, इससे ज्यादा नहीं जाएंगे जिस प्रकार से बच्चों का इंटरेस्ट दिख रहा है। अच्छा जी, अब बात करते हैं, एंट्री आपकी हो गई है, ओवरऑल बढ़िया तरीके से आपको वहां पे बैठाया जाता है, ठीक है, और एक फॉर्म आपको भरवाया जाता है। वो फॉर्म भरने के बाद आपकी हाइट, चेस्ट और वेट आपका मेजर किया जाता है। अब बात करते हैं कि सर जी कोई डॉक्यूमेंट्स, ओवरऑल की हमने बात कर ली है, डॉक्यूमेंट्स। तो डॉक्यूमेंट्स वहां पे अगर आपके पास डोमिसाइल पुराना भी है तो चला रहे हैं, लेकिन जो फॉर्म है उसमें लिखा है कि भी डोमिसाइल आपका जो डॉक्यूमेंट्स वो नए होने चाहिए, पुराना है तो चल जाएगा। और अगर बाय the way आपने मान लीजिए नया बनवा रखा और घर भूल गए, पुराना लेके चले गए, तो आप व्हाट्सएप से वो मंगवा सकते हैं। यानी पूरी तरह से आपको कोऑपरेट किया जा रहा है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अगर आप मान लीजिए बाय the way कोई कागज आप घर पे भूल गए हैं तो आप उसकी फोटो मंगवा के व्हाट्सएप पे वहां पे दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, किसी प्रकार का प्रेशर नहीं डाला गया कि भाई आप ये लेके आइए, ठीक है। बिल्कुल मतलब वो कहते हैं ना सद्भावना पूर्वक आपका सहयोग करते करते आपका फिजिकल लिया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, डॉक्यूमेंट्स जो जरूरी हैं वो आपके पास होने चाहिए। ऐसा नहीं कि सारे डॉक्यूमेंट्स तुम घर भूल गए, एक आधा कागज जो एक्स्ट्रा था या कोई जरूरी था वो भूल गए तो आप वहां से मंगवा सकते हो, या अगर वो डिमांड करते हैं बताइए भैया ओबीसी का दिखाइए पुराना वाला, तो आप मंगवा सकते हो, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे सर ओवरवेट है, मैं हम ओवरवेट हैं, अनफिट तो नहीं हो जाएंगे, ठीक। ओवरवेट और अंडरवेट दोनों ही वहां पे मैंने आपको पहले भी काफी बार बताया है कि अगर 5-5 किलो भी ज्यादा वेट है आपका तो घटा दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति का 85 किलो वजन है तो वहां 80 नापा जाता है, ठीक है। तो पूरी तरह से कोऑपरेट करते हुए फिजिकल आपका लिया जा रहा है, ठीक है। तो ओवरवेट और अंडरवेट का इतना इश्यू नहीं है।
लेकिन अगर मान लीजिए 170 सेंटीमीटर जिस बच्चे की हाइट है और वो वेट लेके जा रहा जी 100 किलो, ठीक है, तो उसने तो भर्ती करके भी क्या करेंगे। लेकिन अगर ये 170 सेंटीमीटर वाला मान लो पिचासी भी है, 90 किलो तक भी है, तो चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ओवरवेट अंडरवेट इतना बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। अभी तक मेरे पास एक भी मैसेज ऐसा नहीं आया है कि सर जी वेट में किसी को डिस्क्वालीफाई किया गया है, ठीक है। दूसरी बात, एक और यहां पे बहुत अच्छी चीज वहां पे बताई गई है कि अगर मान लीजिए भाई आपको बताए 2019 वाले कैंडिडेट हैं सारे के सारे फिजिकल क्वालिफाइड हैं। अब मान लीजिए कोई बच्चा वहां पे डिस्क्वालीफाई हो रहा है तो आप वहां पे अपील कर सकते हैं, यानी आप अपने फिजिकल को दोबारा लिए जाने का वहां पे प्रस्ताव यानी रिक्वेस्ट कर सकते हैं, फॉर्म वहां पे भर सकते हैं और 21 दिन के अंदर अंदर आपका, यानी जब तक 5 अगस्त तक आपके फिजिकल चलेंगे उसके अंदर अंदर आपका फिजिकल दोबारा ले लिया जाएगा, दोबारा मेजरमेंट कर लिया जाएगा। मान लीजिए किसी बच्चे को हाइट में निकाल दिया, किसी बच्चे को चेस्ट में निकाल दिया, तो वो बच्चा वहां पे अपना क्लेम कर सकता है कि सर 2019 में फिजिकल क्वालिफाइड था, अब डिस्क्वालीफाई कैसे हो गया। तो आपको मौका मिल सकता है दोबारा फिजिकल का अगर आप अभी फेल हुए हैं तो, ठीक है। अच्छा जी, इसके अलावा अगर बात करें दोस्तों ओवरऑल, तो ओवरऑल फिजिकल बहुत बढ़िया तरीके से लिया जा रहा है, कोई विशेष बात है नहीं, बढ़िया जैसे पहले हुआ था उससे भी अच्छे तरीके से यहाँ पे पूरे कोऑपरेट और सहयोग के साथ आपका फिजिकल लिया जा रहा है, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जो एंट्री टाइम है 7 बजे का, कुछ सेंटर पे 6:30 लिखा हुआ है, तो वो आप लगभग 2 घंटे लेट भी जाएंगे तब भी आपकी एंट्री वहां पे ली जा रही है, यानी 7 बजे आपका एंट्री टाइम है तो 10 साढ़े दस बजे तक आप वहां पे पहुंच सकते हैं, क्योंकि बारिश का मौसम है, कहीं ट्रेन लेट हो रही है, कहीं कुछ है, तो आप टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे बच्चों के मैसेज मेरे पास आ रहे थे कि सर जी मान लीजिए मेडिकली आधार पे हमें प्रॉब्लम है तो क्या फिजिकल दोबारा लिए जा सकते हैं, तो आप अपनी एप्लीकेशन वहां पे सेंड कर दीजिए विद मेडिकल डॉक्यूमेंट्स, तो आपका फिजिकल दोबारा ले लिया जाएगा। अगर पॉसिबल हो तो आप वेन्यू पर जाके वहां पे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि सर जी मेरा फिजिकल इस वजह से मैं नहीं दे पाऊंगा अभी, तो हो सकता है कि रिक्वेस्ट वहां से एक्सेप्ट करके आपको दोबारा मौका दे दिया जा सकता है, ठीक है दोस्तों। तो ओवरऑल यही था फिजिकल, बढ़िया तरीके से फिजिकल लिया जा रहा है, किसी प्रकार की टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। जिन बच्चों का फिजिकल दोबारा होना है टाइम से अपने सेंटर पे पहुंचिए बढ़िया तरीके से, तो बहुत बढ़िया है। रनिंग नहीं है, हाई जंप नहीं है, लॉन्ग जंप नहीं है, आपका बस हाइट, चेस्ट और वेट वहां पे मेजर किया जा रहा है, डॉक्यूमेंट चेक किए जा रहे हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और एक बार फिर से उन बच्चों के लिए कहना चाहूंगा जो बच्चे फिजिकल क्वालिफाई हो चुके हैं, दोस्तों यही मौका है अपने और अपने माँ बाप के सपनों को सच में बदलने का। अगर आप हमारे साथ जुड़कर बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आज ही आप हमारे ऑफलाइन कैंपस आ सकते हैं। बढ़िया तरीके से तैयारी हम करवा रहे हैं, क्लासेज ऑलरेडी रनिंग में है। ज़्यादा डिटेल को जानने के लिए नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अठानवे में व्हाट्सएप कीजिए, हम आपको कॉल बैक करेंगे, फीस डिटेल आपको कॉल पे बता दी जाएगी। धन्यवाद।